आज हमारे यहाँ पे हरितालिका बोलते हैं, आप तीज बोलते हो शायद। और हो सकता है आप साबूदाना खा के वो छोड़ो, क्योंकि रात को भी खाना नहीं खाते इसमें। तो दोनों टाइम कुछ लोग बिना पानी के भी करते हैं। मैंने भी बिना पानी के किया था कुछ साल। बट अब मेरी तबीयत साथ नहीं देती तो मैं जो मिला वो खा रही हूँ। तो मैंने ये साबूदाना भिगोया है, किसमें भिगोया बताती हूँ। जो ककड़ी होती है ना, हमारे मराठी में काकड़ी बोलते हैं हम, और आप शायद खीरा बोलते हो। तो खीरे को कीस कर लेना है उसका, आप क्या बोलते हो, क्रश कर लें तो हम हम हमारे यहाँ पे वो खिसनी होता है, उससे करते हैं हम। तो ऐसे बना लेना है, जो पानी उसका निकलता है उसमें आप साबूदाना भिगोइए। तो क्या होगा, जब आप साबूदाना बनाओगे ना तो उसको इतना अच्छा फ्लेवर आएगा ककड़ी का, और वो टेस्टी लगेगी। थोड़ा चिपचिपा हो सकता है। चिपचिपे के लिए बताती हूँ कि कढ़ाई में कभी भी आप ऑयल, घी या डालते हो ना, तो सेंटर में नहीं डालना है, साइड से घुमा के डालना है। पूरा जो ये होता है ना साइडर, गोल घुमा के डालना है, मतलब पूरी कढ़ाई में तेल लग जाता है उसकी वजह से, फिर चिपकता नहीं है। और ये इतना टेस्टी होता है, ये चिपचिपा भी हो जाए तो बहुत टेस्टी लगता है। जो एक होता है ना कि साबूदाना हम ऐ खा लेते हैं बड़े बा, बाकी दिनों में बड़ा टेस्टी लगता है, अच्छा लगता है, लेकिन जिस दिन उपवास हो उस दिन गले के नीचे उतरता नहीं है, अच्छा नहीं लगता, टेस्टी नहीं लगता, तो <laughs> बहुत प्रॉब्लम्स होते हैं। तो खाना खाने को मन करता है, इसीलिए बोल रही हूँ अगर आप इसको ककड़ी में भिगोएंगे तो ये बड़ा टेस्टी लगेगा। इसके आप वड़े भी बना सकते हो, साबूदाना के वड़े भी ऐसे ही बना सकते हो। इसमें बटाटा डाल के, आलू डाल के उबला हुआ, मतलब कि ये कीस का भी, इस, इस खीरे का भी टेस्ट उसमें आएगा और आलू का भी आएगा और बहुत टेस्टी लगेगा। आप ज़रूर करके देखना। अगर अगर आपके पास मार्केट बिल्कुल नियर है तो हमेशा आप खीरे में ही जो है साबूदाने को डुबो के उसका जो है खिचड़ी बनाइए साबूदाने की, बड़ी टेस्टी लगती है। और सिंपल खिचड़ी खाना छोड़ दीजिए, बहुत ही बोरिंग लगता है वो। जो लोग खलबत्ता होता है ना, सिलवटा क्या बोलते हो आप लोग, उसमें मिर्ची वगैरह कूटते हैं ना, उनकी साबूदा या जो मूंगफली होती है उसको भी कूटते हैं ना उसमें, तो उनकी साबूदाना खिचड़ी बहुत टेस्टी होती है। लेकिन यहाँ कौन करेगा इतना, तो <laughs> आ, लेकिन हमारे यहाँ पे मिक्सर पे अभी वो निकालते उसमें टेस्ट नहीं आता है। तो ट्राई कीजिए कि जिनके घर में भी, अब तो मैं ऊपर रहती हूँ तो वो खलबत्ता सिलवटा क्या है वो यूज़ नहीं कर सकती, वैसे भी मैं इतनी मेहनत नहीं करती बाबा। और आप कर सकते हो तो ज़रूर आप उसी में कीजिए, बड़ा टेस्टी लगेगा। ओके, और ट्राई कीजिए, खीरे में बहुत ही टेस्टी साबूदाना खिचड़ी बनती है। इसके वड़े भी बनाओ तो भी बहुत टेस्टी बनते हैं। ओके।